होली का सीज़न हो और पापड़ ना बने तो क्या बात है। चलिए बनाते हैं आज बहुत ही बढ़िया मसालेदार पापड़, aaloo ke papad. इन पापड़ों को आप बहुत ही आसानी से बना सकते हैं, ढेर सारे मसाले इसमें यूज किए जाते हैं। साथ ही साथ इसको आप ऑयल में, घी में फ्राई करें या फिर डायरेक्ट आंच पे भी सेक के तैयार कर सकते हैं। Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? चलिए बनाते हैं आलू के masala papad. Aaloo ke papad तो आपने कई बार खाए होंगे, लेकिन आज हम यहाँ पे आलू के बिल्कुल अलग तरीके के पापड़ बनाएंगे जो कि शायद आपने आज से पहले कभी नहीं बनाए होंगे, ना ही खाए होंगे। तो यहाँ पे आपको आलू लेने हैं। मैंने लगभग एक से डेढ़ किलो आलू होंगे, बड़े बड़े हैं काफ़ी, ये इनको बॉईल कर लिया है और कद्दूकस से ग्रेट कर लिया है। तो यहाँ पे पापड़ों का आपको कद्दूकस से ही ग्रेट करना है, क्योंकि अगर आप इनको कितना भी फोड़ेंगे कुछ ना कुछ लम्स गांठें इसमें रही जाएंगी। तो इसलिए कद्दूकस से अगर ग्रेट करते हैं तो सारे के सारे आलू अच्छे से ग्रेट हो जाते हैं और बिल्कुल बारीक पेस्ट आपको मिल जाएगा इस तरीके से। और अब यहाँ पे डालेंगे एक चम्मच धनिया पाउडर। हम बना रहे हैं aloo masala papad. और फिर इसमें डालेंगे एक चम्मच जीरा पाउडर और उसके बाद डालेंगे आधा चम्मच अजवाइन। तो यहाँ पे सारे के सारे मसाले हम कच्चे ही यूज करेंगे, इनको भूनना नहीं है बिल्कुल भी। और फिर इसमें डालना है एक चम्मच चिली फ्लेक्स और एक चम्मच डालेंगे ओरिगेनो। इससे टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। और अभी इसमें और भी चीज़ें हम ऐड करेंगे जिससे कि आपके पापड़ हैं यूनिक बन के तैयार होंगे। तो यहाँ पे हम हरा धनिया बारीक कट करके ऐड करेंगे। अब यहाँ पे डालेंगे हम वो चीज़ जिससे कि हमारे पापड़ जो हैं मार्केट जैसे बन के तैयार होंगे और टेस्ट इनका बहुत अच्छा आएगा। तो सारे सारे मसाले हमने इसमें ऐड कर दिए हैं। हींग भी इसमें ऐड करेंगे अभी हम। और उससे पहले यहाँ पे डाल रही हूँ दो टेबल स्पून सूजी। सूजी बारीक वाली लेनी है, अगर बारीक नहीं है तो मिक्सी में चला लें इसे। तो सूजी ऐड करने के बाद इसमें डालेंगे एक टीस्पून हींग। अब ये हमारा देख सकते हैं कितना बढ़िया मसाला तैयार हुआ है पापड़ों का। इससे आपके पापड़ बहुत ही बढ़िया बनके तैयार होते हैं, बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं, साथ ही इनका टेस्ट जो है वो बहुत ही बढ़िया आता है सारे मसालों का। तो अगर आप सूजी नहीं ऐड करना चाहते हैं तो सूजी की जगह पे मोटा वाला बेसन ऐड कर सकते हैं आप। मसाला तैयार हो चुका है। अब क्या करना है, हाथों पे लगाना है हल्का सा घी। यहाँ पे नमक जो है अपने हिसाब से डालें आप, और ध्यान रखें कि नमक थोड़ी कम क्वांटिटी में डालें। घी लगाने के बाद आप जितने छोटे बड़े पापड़ जैसे बनाना चाहते हैं उस तरीके से आप बोल्स तैयार कर लें। इकट्ठी बोल्स तैयार कर लेते हैं तो पापड़ बनाने में आसानी होती है। तो सारी की सारी बोल्स मैंने तैयार कर ली हैं। मैंने काफ़ी बड़ी बोल्स बना के तैयार की हैं, पापड़ मैं बड़े बड़े बनाऊंगी। आप चाहें तो एक पापड़ में दो या तीन पापड़ बना के तैयार कर सकते हैं, छोटी लोई बना के तैयार कर सकते हैं। और अब यहाँ पे आपको ऑयल भी अलग से लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि हमने हाथों में ऑयल लगा के टिक्की बना के तैयार की थी ये लोई जो है। अब पॉलीथिन पे रखनी है आपको एक बोल और उसके ऊपर रखनी है एक पॉलीथिन ट्रांसपेरेंट। उसके बाद में उसको प्रेस कर देना है प्लेट से और इस तरीके से आपके फटाफट से पापड़ बनके तैयार हो जाते हैं। बहुत ही आसानी से पापड़ बनके तैयार होते हैं। जिस दिन धूप हो उसी दिन बनाएं। और हाँ, अगर आप इसको छत पे नहीं सुखा सकते हैं या छत पे सुखाने की जगह नहीं है तो पंखे के नीचे भी आप इनको सुखा के बना के तैयार कर सकते हैं। बस पंखे के नीचे थोड़ा ज़्यादा टाइम लगेगा, धूप में थोड़ा कम टाइम लगता है, लेकिन पापड़ आपके बन के बिल्कुल वैसे ही तैयार होंगे। तो ये वाले masala papad आपने आज से पहले बनाए हैं या नहीं बनाए हैं, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। तो इसी तरीके से काफ़ी बड़े बड़े पापड़ बना के मैंने तैयार किए हैं। अगर आप छोटे बनाएँगे तो बहुत सारे पापड़ बन के तैयार हो जाएँगे आपके। तो आप अगर छोटे बनाना चाहते हैं, बड़े बनाना चाहते हैं, ये आपकी मर्ज़ी है। बस इनको इस तरीके से फैला देना है अच्छे से। और मैंने यहाँ पे पापड़ बड़े बनाए हैं, साथ ही मोटे भी बनाए हैं, क्योंकि मुझे मोटे पापड़ खाना ज़्यादा पसंद है, थोड़ा सा टेस्ट अच्छा आता है। पतले बनाते हैं तो वो सूख बहुत जल्दी जाते हैं और फ्राई करते वक्त जल्दी जल्दी जाते हैं। थोड़े से मोटे ही रखें पापड़ों को, सूख, सूखने के बाद वो वैसे ही पतले हो जाते हैं। अब ये सूख चुके हैं, ऊपर से देख सकते हैं आप। अब इनको हमें पलट देना है, बहुत ही आसानी से पलटे जाते हैं। और इस तरीके से देखें कितने पतले हो चुके हैं। अभी और भी पतले हो जाएँगे जब दूसरी तरफ़ से भी सूखेंगे। दो दिन के अंदर आपके पापड़ बनके तैयार होते हैं, आप इन्हें फ्राई करें।